हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। तो अभी हो रहे हैं शाम के बज गए हैं शाम के छः बजने में मतलब पंद्रह मिनट अभी कम है। मैं आपको टाइम दिखा देती हूँ, यहाँ आप देख सकते हो। तो अभी चाय टाइम हो गया है और अभी मैं चलती हूँ, मतलब ब्लैक टी बनाऊँगी क्योंकि रुपेश के सर आ जाएंगे। तो जब वो आते हैं तब मैं मतलब दूध वाला चाय बनाती हूँ, और ऐसे शाम का तो कभी कभी दूध वाला बना लेती हूँ, कभी कभी लेमन टी ही बनाती हूँ। तो अभी चलूँगी, बाकी सारे काम जो है वैसे पड़े हुए हैं। जैसे कि छत पे मैंने गेहूँ धोया था तो गेहूँ अभी छत पे ही पड़ा हुआ है, कपड़े भी नहीं फोल्ड हुए हैं, सारा काम ऐसे ही पड़ा है। बस झाड़ू लग गया है घर में और कुछ नहीं। और गर्मी का दिन तो इतना बुरा है ना कि आपसे क्या बताऊं कि दिन पूरा बीत ही नहीं रहा है, कट ही नहीं रहा है, जैसे लग रहा है कितना बड़ा दिन हो गया है। ठंड में तो काम करते करते कब शाम हो जाती थी पता ही नहीं चलता था, पर अभी गर्मी में तो सारा काम भी हो जा रहा है, फिर भी इतना हम मतलब बहुत सारा काम कर ले रहे हैं, फिर भी हमारा मतलब जो टाइम है वो बीत ही नहीं रहा है। बहुत मुश्किल से शाम हो रहा है। और गर्म का तो मतलब मुझे लग रहा है कि मैं अपनी मतलब बता रही हूँ कि मुझे ऐसा लगता है कि इस साल गर्मी हर साल की अपेक्षा बहुत ज़्यादा पड़ने वाली है। तो मैंने सोचा कि चलो आज आप लोग के साथ अपना लेमन टी का रेसिपी Share करूँ, कैसे मैं लेमन टी बनाती हूँ। बहुत टेस्टी लगता है, आप भी बना के पी सकते हो। वो हमारे हे, मतलब हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है लेमन टी। दूध वाली मतलब टी के मुकाबले ये तो बहुत ही अच्छी होती है, पर हम ज़्यादा ध्यान दूध वाली चाय पे देते हैं क्योंकि वो बहुत टेस्टी लगता है, इसलिए हम दूध का चाय ज़्यादा पीते हैं। लेकिन नहीं, हमें लेमन टी का इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए। तो चलिए अभी चलती हूँ, पहले चाय बना के पीऊँगी, फिर छत पे जाऊँगी, बाकी सारे काम करूँगी, पौधों में भी पानी डालना है। तो चलिए पहले चाय बना लेते हैं।
और किचन में मैं आ गई हूँ, मैंने गैस पे चढ़ा दिया है, मतलब दो गिलास मैंने पानी चढ़ा दिया है। और इसमें बस थोड़ी सी चायपत्ती डालनी है, दो मतलब चुटकी, ज़्यादा नहीं डालनी है। फिर इसमें मैं डाल दूँगी गोल मरीच का पाउडर, मैंने मतलब पाउडर ही मतलब रखा है। तो अगर आपके पास पाउडर ना हो तो आप गोल मरीच को कूट के उसे डाल सकते हैं। और अदरक डालूँगी, लौंग डालूँगी, इसमें चीनी डाल दूँगी और फिर इसे पकने के लिए छोड़ दूँगी। आप चाहे तो तेज़पत्ता, बहुत सारे आइटम इसमें डाल सकते हैं, पर बस मैं इतना ही डाल के इसे मतलब खौलने के लिए छोड़ दूँगी कि खूब अच्छे से ये बॉयल होके पक जाए। जो चाय है वो, जैसे कि मैंने दो गिलास पानी लिया है तो डेढ़ गिलास पानी बचा। अब देखिए जो है चाय पक गया है, तो इसमें मैंने डाल दिया है नींबू और काला नमक। बस इसे मिक्स कर दूँगी और इसे छान लूँगी। वाकई में बहुत टेस्टी चाय लगता है, अगर आप पी लोगे ना तो आप दूध वाला चाय भूल जाओगे। तो आइए फ्रेंड्स, आप लोग भी पी लीजिए। तो अभी मैं आ गई हूँ पीने के लिए, क्योंकि शाम होते ही चाय चाहिए होती है, चाहे वो मतलब नींबू की हो या दूध की हो।
तो चाय मैंने पी लिया है, आ गई हूँ छत पे। सारे कपड़े जो हैं, बहुत ज़्यादा कपड़े तो नहीं थे आज, बस थोड़े से ही थे, तो सारे कपड़े उतार लूँगी और अभी थोड़ा टहलूँगी भी छत पे, अच्छा लग रहा था। ये वाला कंबल आज मैंने वाश किया था, बहुत मुश्किल से वाश किया था, बट इतना हल्का लग रहा था ना, और इतना ज़्यादा गर्मी है हमारे यहाँ कि ये कंबल जो है सुबह मैंने वाश किया था नौ साढ़े नौ बजे और ये सूख गया था, तो उसे मुझे दीवान में रखना है, तो उसे भी मैं नीचे रखाई हूँ। अब बारी आती है गेहूँ उठाने की, क्योंकि आटा जो है वो थोड़ा सा ही है, एक दो दिन का आटा और है, तो इसलिए मैंने गेहूँ धो दिया कि मतलब आटा ये पिसवा लाएंगे तो आटा जो है अभी थोड़ा है, तब तक पीस के आटा आ जाएगा तो हमारा काम चल जाएगा।
तो फ्रेंड्स अभी मैंने गेहूं जो है वो उठा लिया है और कपड़े जो है नीचे मतलब रख दिया है नीचे में। और अभी मैं आपको एक चीज़ दिखाती हूँ, ये देखिए गुड़हल मेरा ग्रो करने लगा, इसमें कली आ गई है, ये देखिए। और एक फूल तो खिला भी था, मैं चढ़ा भी दी हूँ। और देखिए नवरातन में हो सकता है मुझे मतलब फूल मिल जाए। और बाकी सारे जो प्लांट हैं वो ग्रो हो रहे हैं, क्योंकि अब ओस तो पड़ नहीं रहा है, जो मतलब ठंड का महीना तो चला गया, ओस पड़ नहीं रहा है, तो अब पौधे जो है वो ग्रो हो रहे हैं। तो अभी थोड़ा दूर मतलब अभी थोड़ा देर मैं छत पे टहल लूँगी, उसके बाद से फिर मैं चली जाऊँगी नीचे। मतलब आज कुछ बनाने वाली हूँ, आप लोग के साथ Share करूँगी मैं क्या बनाऊँगी वो। तो अभी थोड़ा मैं टहल लेती हूँ।
तो आज मैंने सोचा कि जो होली पे मैं आलू की टिक्की बनाई हूँ उसका रेसिपी आप लोग को नहीं दे पाई हूँ, तो उसकी रेसिपी फुल रेसिपी आप लोग के साथ Share करूँ। तो मैंने पाँच छः बड़े बड़े आलू बॉयल कर लिए हैं और थोड़ा मैं सब्ज़ी बना लूँगी और बाकी आलू का टिक्की बना लूँगी। तो आलू जो है बॉयल होने के बाद इसे मैं अच्छे से पील कर लूँगी, सारे छिलके जो हैं वो उतार लूँगी और इसे स्मैश कर लूँगी अच्छे से, मतलब बिल्कुल इसमें कोई गुठलियाँ ना रह जाएं। और ये खाने में बहुत टेस्टी होता है, आप झटपट बना भी सकते हो, इजी मेथड है और कम सामग्री में भी आप बना सकते हो इसे। तो मैंने सोचा कि मतलब होली पे तो अच्छा बन गया था, तो मैंने सोचा कि आप लोग के साथ भी एक बार फुल रेसिपी Share कर दूं। तो अभी देखिए आलू सारा मैंने छील लिया है और तीन आलू मैंने निकाल दिया है सब्जी के लिए, क्योंकि सुबह की भी सब्जी थी तो इसीलिए कम आलू मैंने निकाला सब्जी के लिए, बाकी की मैं टिक्की बना लूँगी। तो इसमें मैंने डाल दिया है नमक स्वाद के अनुसार, थोड़ा कम ही नमक डालेंगे क्योंकि बाकी सारी चटनियों में भी नमक है, तो इसलिए थोड़ा ही नमक मैंने डाला है। और ये है चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आप रवा लेके उसे मिक्सर में पीस के उसका पाउडर बना के आप डाल सकते हो। अरारोट भी इसमें डाल सकते हो, पर अरारोट नुकसान करेगा, इसलिए मैं चावल का आटा इसमें डाली हूँ। और अच्छे से आटे के डो की तरह इसको गूँथ लेना है। और ये है उड़द दाल, इसे मैंने फुला लिया है, फिर इसे पका लिया है बस एक सीटी आने तक। और इसमें सूखे मसाले जैसे नमक, हल्दी, गरम मसाला, ये सब मैंने ऐड कर दिया है, चाट चाट मसाला। उसके बाद उसे एक साइड में रख दिया है। और जो आलू का डो मैंने बनाया था उसकी मैंने एक लोई ली है, अब बीच में होल करके उंगली से और थोड़ा सा मतलब दो तीन चुटकी इस उड़द दाल के मतलब उड़द दाल का जो फीलिंग है उसे लेना है और इसके अंदर कुछ इस तरह से फील करके टिक्की का आकार दे देना है। और बाकी बचे जितना डो है उससे मैं इसी तरह से सारी टिक्कियाँ बना लूँगी। तो अभी सारी टिक्कियाँ मैंने बना ली हैं और अब बारी आती है इसकी फ्राई करने की। तो मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दिया है गैस पे और मैंने इसमें रिफाइंड ऑयल डाल दिया है। और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, बहुत ज़्यादा हीट नहीं करना है, तो इसमें हम टिक्कियाँ डाल देंगे और इसे सुनहरा गोल्डन कलर आने तक इसे फ्राई करेंगे और दोनों साइड से अच्छी तरीके से इसे फ्राई कर लेंगे ताकि गोल्डन कलर पूरा अच्छे से हो जाए, चारों तरफ से हमारी टिक्कियाँ जो है वो गोल्डन ब्राउन हो जाए। ये देखिए कितना अच्छा मतलब टिक्की का कलर भी आया, आप देख सकते हो। और ये बहुत क्रिस्पी बना था। तो सारी टिक्कियों को मैंने निकाल लिया है और नेक्स्ट टर्न मैंने इसमें डाल दिया है टिक्कियों का। और यहाँ पे मैंने लिया है एक बाउल और इस बाउल में मैं सारी टिक्कियों को तोड़ के डाल दूंगी। सारी नहीं, जितना मतलब आप सर्व करना चाहते हो, एक दो या तीन, तो मैं तीन तीन टिक्कियाँ मतलब सर्व कर रही थी। तो अब इसके ऊपर हमें भर के दही डालना है। मुझे दही मना है इसलिए मैं थोड़ा कम कम दही डाल रही हूँ। अगर आपको दही बहुत ज़्यादा पसंद है तो आप दही बहुत ज़्यादा मतलब इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दही में मैंने चीनी फेंट लिया है, दही डाल दिया है, मीठी चटनी डाल दिया है और हरी चटनी डाल दिया है। और आप सेव से और ये अनारदाने से गार्निश कर सकते हो, पर सेव मेरे पास नहीं था, ख़त्म हो गया था। होली पे आया था पर बच्चे <laughs> सब ख़त्म कर दिए थे। तो टिक्की का प्लेट लग गया है। आ जाइए फ्रेंड्स, आप लोग भी खा लीजिए, बहुत टेस्टी लगता है ये। आप खाएंगे तो आपको पता लगेगा कि मार्केट से बेस्ट तो हम घर पे ही बना सकते हैं।
तो फ्रेंड्स अभी हमारा नाश्ता हो गया है, बच्चों ने जो टिक्कियाँ मैंने बनाई थी वो खा लिया है और अभी ये लोग अपना जो है रिवीजन कर रहे हैं। आज से मतलब एग्ज़ाम बच्चों का शुरू हो गया है, पर जैसा कि मतलब फर्स्ट एग्ज़ाम तो आज मतलब 21 तारीख को था और सेकंड एग्ज़ाम जो है 22 मार्च को है और शायद एक हफ्ते इन लोग का एग्ज़ाम चलेगा। तो रुपेश और छवि अभी अपना तैयारी कर रहे हैं और 22 तारीख को रुपेश का मैथ का एग्ज़ाम है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रुपेश अपना मतलब एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा है, छवि भी अपनी तैयारी वहाँ बाहर वाले रूम में बैठ के कर रही है, क्योंकि अगर दोनों एक साथ रहेंगे ना तो लड़ाई करेंगे और दोनों मतलब पढ़ाई में दिमाग नहीं लगाएंगे। तो इसलिए रुपेश यहाँ पढ़ रहा है और छवि को मैंने भेज दिया है बाहर कि तुम बाहर पढ़ो और भैया यहाँ पे पढ़ेगा। तो मैंने सोचा कि अब आगे का ब्लॉग कुछ भी शूट नहीं करूँगी, बच्चों के ऊपर थोड़ा ध्यान दे देती हूँ कि बच्चे थोड़ा पढ़ लें, तो इसलिए इस ब्लॉग को मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। अगर मेरा वीडियो आप सभी को कहीं से ज़रा सा भी अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को आप सब लाइक करिएगा। मेरे चैनल पे नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा जिससे कि मेरे न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। तो प्लीज़ फ्रेंड मुझे सपोर्ट करिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है मुझे सपोर्ट की। मैं क्या बताऊँ, पर चलिए आज नहीं कभी तो सक्सेस हो ही जाऊँगी। अभी थोड़ा सा मतलब मेरा भी एक टेस्ट चल रहा है, अब टेस्ट में पास होंगी या नहीं वो तो आगे आप लोग के ऊपर है कि आप लोग क्या करोगे। तो बातें लंबे नहीं करूँगी, पहले मैं बच्चों को पढ़ा लेती हूँ, उसके बाद मुझे डिनर बनाना है। तो अभी बाय बाय फ्रेंड।